दोस्तों, जब से Chandrayaan 3 मिशन शुरू हुआ है तब से ही सभी देशों की नज़र हमारे Chandrayaan 3 पर टिकी हुई है, क्योंकि वह हर रोज कुछ न कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देता ही जा रहा है। भारत के Chandrayaan 3 को लेकर इस वक्त की सबसे बड़ी न्यूज़ निकलकर सामने आ रही है। भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी ISRO के वैज्ञानिकों ने एक ऐसी खबर दे डाली है जिसको सुनने के बाद आप भी खुशी से झूम उठेंगे। माना जा रहा है कि जल्द से जल्द चांद की सतह पर लैंड करने के लिए भारत का Chandrayaan 3 तैयार है और ऐसे में उसकी डिबूस्टिंग की पहली कड़ी भी शुरू की गई थी, जिसके बाद अब जो खबर सामने आई है उसको सुनने के बाद आप भी खुशी से झूम उठेंगे और आप इसमें लगे एआई की पावर को भी समझ सकेंगे। इसरो चीफ ने बताया है कि हमारा Chandrayaan 3 अब 45 घंटे पहले ही अपने नियमित स्थान पर पहुंच चुका है और यह सब कुछ हुआ डिबूस्टिंग के बाद एआई के उपकरणों की मदद से। इसरो ने कहा है कि जो काम 48 घंटे में होना था वह महज 3 घंटे में इसरो ने कर दिखाया है और इसके साथ ही इसका लैंडिंग टाइम भी अब बहुत कम हो चुका है। इसरो के चीफ ने Chandrayaan 3 के बारे में जो बताया है उसे सुनने के बाद पूरी दुनिया के सभी अंतरिक्ष वैज्ञानिकों के होश उड़ गए हैं, क्योंकि इसकी कभी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी जो इसरो करने जा रहा है। आपको बता दें कि भारत के Chandrayaan 3 में लगे एआई पावर ने एक ऐसा कमाल कर दिखाया है जिसको सुनने के बाद आप भी खुद को इसकी तारीफ करने से नहीं रोक पाएंगे, क्योंकि हमारे Chandrayaan 3 ने कारनामा ही कुछ ऐसा किया है। बता दें कि भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी ISRO के मुताबिक डिबूस्टिंग का पहला चरण जब शुरू किया गया, जब मॉड्यूल हमारे Chandrayaan 3 के लैंडर और रोवर से अलग होकर अंतरिक्ष की कक्षा में प्रवेश किया, उसके बाद पहली डिबूस्टिंग प्रक्रिया शुरू की गई। इसरो ने बताया है कि डिबूस्टिंग का पहला चरण कल शाम को ही खत्म हुआ था और इसके चरण खत्म होने के बाद लगभग 20 तारीख को दोबारा डिबूस्टिंग के चरण पर पहुंचना था, लेकिन जो काम हमारे Chandrayaan 3 ने कर दिखाया है उसके बाद पूरी दुनिया के वैज्ञानिक भी दंग रह गए हैं। कमाल ये किया है कि जो रास्ता Chandrayaan 3 को 48 घंटे में तय करना था, जिस स्थान पर दोबारा डिबूस्टिंग 20 तारीख तक करना था, उस स्थान पर वह आज ही पहुंच चुका है। Chandrayaan 3 पहली डिबूस्टिंग की प्रक्रिया में अपनी पहली स्टेज को कल शाम को ही पार कर गया था। इसके बाद इसरो ने बहुत संभाल कर काम करना शुरू कर दिया था, लेकिन आपको बता दें कि जब इसके एआई को कमांड दी गई तो इसरो ने बताया कि Chandrayaan 3 को जो दूरी 48 घंटे में तय करनी थी, उस दूरी को छोटा करके Chandrayaan 3 ने अपनी एआई के माध्यम से अपने एंगल में परिवर्तन करके 20 डिग्री एंगल को 40 डिग्री एंगल पर ले जाकर 3 घंटे पहले ही उस स्थान पर पहुंच गया है।
जहां उसे तीन घंटे बाद पहुंचना था और दोबारा डिबूस्टिंग को शुरू करना था। इस खबर के आने के बाद इसरो के वैज्ञानिक खुद भी हैरान हो गए कि इतनी कठिन परिस्थितियों में एआई ने Chandrayaan 3 को किस तरह कंट्रोल किया। दोस्तों, इसके बारे में इसरो चीफ ने बताया है कि हम आगे की लैंडिंग प्रोग्रामिंग करने के साथ ही एआई पर आधारित उपकरणों की मदद और इसमें लगे ह्यूमनॉइड रोबोटिक ब्रेन का भी इस्तेमाल करने वाले हैं, जो कि इसमें सबसे अहम भूमिका निभाने वाला है। इसरो की माने तो Chandrayaan 3 फिर से डिबूस्टिंग वाले स्थान पर पहुंच चुका है और अब फिर से इसकी डिबूस्टिंग की प्रक्रिया शुरू करनी होगी। इसरो ने बताया है जैसे ही हम डिबूस्टिंग की प्रक्रिया को शुरू करेंगे उसके 48 घंटे के बाद ये प्रक्रिया पूरी होगी और इस डिबूस्टिंग प्रक्रिया की उस जगह पर एक्चुअल पहुंचने के बाद ही अब इसकी वर्टिकल लैंडिंग प्रोग्राम को एक्टिवेट कर दिया जाएगा। इसरो की माने तो इसके पहियों को खोल दिया गया है और इसकी पहिए अब बाहर आ चुके हैं। ऐसे में अब इसरो ने कहा है कि हम वर्टिकल लैंडिंग के लिए भी पूरी तरह से तैयार हैं। हालांकि 24 घंटे पहले ही इसरो ने इसको खोलने की जानकारी भी दे दी थी। इसरो ने कहा है कि अब अगली डिबूस्टिंग की प्रक्रिया बहुत खतरनाक होगी, क्योंकि चांद की ग्रेविटी भले ही धरती से काफी कम हो, लेकिन जब कोई चीज चांद के इतना करीब पहुंच जाती है तो वह अपने बराबर ग्रेविटी के साथ उस चीज को अपनी तरफ खींचता है। ऐसे में जब कोई चीज अपनी तरफ वह खींचता है तो ये भी पूरी संभावना बढ़ जाती है कि वह इसकी ग्रेविटी की चपेट में आ जाए और चांद की सतह पर डायरेक्ट गिर जाए। ऐसा भी हो जाता है और कई बार ऐसा हुआ भी है दुनिया के तमाम देशों के मिशन के साथ। और इसी चीज को लेकर इसरो ने डिबूस्टिंग के दौरान साढ़े बाईस डिग्री का एंगल रखा था, लेकिन एआई ने अपनी सूझबूझ के साथ उस एंगल को बढ़ाकर 40 डिग्री कर दिया था। इसके बाद उसने 24 घंटे का समय बचा लिया, जिसके बाद एआई की पावर को देखकर इसरो भी बहुत हैरान हुआ कि आखिर एआई में ऐसी कौन सी पावर है जिसका वह इस्तेमाल कर रहा है, और इस पावर का इस्तेमाल करने के साथ ही साथ वह इतनी सफलता के साथ लैंड कर रहा है। आपको बता दें कि ऐसे में बहुत ही मुश्किल परिस्थितियों में एक बार फिर से हमारा Chandrayaan 3 चंद्रमा पर पहुंचने वाला है। जब इसकी वर्टिकल लैंडिंग प्रोग्राम को एक्टिवेट किया जाएगा, इसरो की माने तो हम वर्टिकल लैंडिंग प्रोग्राम को एक्टिवेट करने के साथ ही अब एक्चुअल पोजीशन को भी कैप्चर करेंगे। इसरो के मुताबिक इसके वर्टिकल लैंडिंग प्रोग्राम को एक बार अगर शुरू कर दिया जाता है तो फिर इसे दोबारा ऑर्बिट मोशन में नहीं घुमाया जा सकता है, यानी इसका एंगल 90 डिग्री चेंज हो जाता है। इसरो ने कहा है कि हम इसे 90 डिग्री पर खड़ा करेंगे, उसके बाद इसकी डिबूस्टिंग प्रक्रिया खत्म होने के बाद इसे वर्टिकल लैंडिंग प्रोग्राम में एक्टिवेट कर देंगे। इसके बाद यह वर्टिकली लैंड करना शुरू हो जाएगा और फिर वह दिन दूर नहीं जब हमारा Chandrayaan 3 अपने मिशन में कामयाब हो जाएगा और भारत दुनिया का पहला चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला देश बन जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, और यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।